आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अगर आप लोग घर बैठे आर्टिकल जो भी आपके पास नॉलेज है उसको पब्लिश करके पैसा कमाना चाहते हो, और जो ये पैसा कमाने की लिमिट है ये कोई फिक्स नहीं है, ये टोटली आप पे डिपेंड है, डिपेंड करता है कि आप कितना टाइम अपने blog पे देते हो, उसको कंटेंट तैयार करने में प्रॉपर तरीके से पब्लिश करने में आप कितना टाइम देते हो। ये आप लोगों की अर्निंग हज़ार में, लाख में, यहाँ तक कि करोड़ों में हो सकती है। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर मेरी website दिखाई दे रही है, तो इस website में आप लोगों को यहाँ पर ऐड दिखाई दे रहे हैं। तो जो ये आपके डिफरेंट टाइप के ऐड इस website में दिखाई दे रहे हैं, जब कोई यूज़र इस पर क्लिक करता है तो मुझे उसका रेवेन्यू मिलता है। यानी कि जिस बंदे की, जिस संस्थान की website होगी उसको इस ऐड का पैसा मिलता है। तो ये तो website है। देन इसी प्रकार से मेरी एक blog है जिसका नाम है सब D S S dot blog spot dot com, और इसको डिज़ाइन करने में, इसको क्रिएट करने में एक भी पैसा खर्चा नहीं होने वाला है। इसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट डिज़ाइन कर सकते हो। नंबर दो कि इसके लिए आप लोगों को कोई भी ना तो डोमेन परचेस करना है, ना तो कोई होस्टिंग परचेस करनी है। बिना किसी कोडिंग के आप लोग यहाँ पर ये काम कर पाओगे। इसी प्रकार से मेरा एक और blog है, हालांकि मेरे पास प्रेजेंट टाइम में लगभग 10 प्लस ब्लॉग्स अवेलेबल हैं, बट मैं आप लोगों को दो तीन करके दिखाता हूं ओपन। तो ओके लेसन, तो ओके लो, okay lesson dot blog spot dot com ये भी मेरा ही blog है जो कि मोनेटाइज है, जहां पर मैं आर्टिकल करके अर्निंग कर रहा हूं। हालांकि ये इतनी ज़्यादा नहीं है क्योंकि मेरे इस blog में मैं एक्टिव नहीं हूं। तो आइए जानते हैं कि आप किस प्रकार से बिना किसी कोडिंग के फ्री ऑफ कॉस्ट अपना blog create कर सकते हो और उस पर आर्टिकल पब्लिश करके अर्निंग कर सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट. तो सबसे पहले तो आप लोगों को एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो मैं यहाँ पर एक इनकॉग्निटो मोड में टैब ओपन करता हूँ और सबसे पहले एक फ्रेश जीमेल अकाउंट क्रिएट करता हूँ। तो हमने यहाँ पर जीमेल डॉट कॉम इस यू आर एल को ओपन कर दिया है। देन यहाँ पर मैंने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक किया। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फॉर्म आएगा जहाँ पे आपको फॉर्म फिल करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी जीमेल अकाउंट है तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दीजिए। मैंने यहाँ पे दे दिया फॉर एग्जांपल सत्यम और इसके बाद में लास्ट नेम साहू और यूज़र नेम कर लेता हूँ एग्जाम्पल के तौर पर साहू सत्यम सत्यम अवेलेबल है, हाँ जी ठीक है। पासवर्ड मैंने क्रिएट कर लिया है कुछ एग्जाम्पल के लिए। ओ माय गॉड, ठीक, तो हमने यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लिया है। देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। अगर आप चाहें तो आप इसे छोड़ सकते हो, बट आपको यहाँ पर डालना चाहिए अपना मोबाइल नंबर, ताकि अगर बाई चांस आपका जो ईमेल अकाउंट है वो सिक्योर रहेगा। देन आप लोगों को यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। तो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए फर्स्ट जनवरी 1999 सेलेक्ट कर लिया है और जेंडर हमने कर लिया है मेल। नेक्स्ट पे हमने क्लिक किया। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इसमें आप लोगों को I agree कर देना है और ये लीजिए जो आपका अकाउंट है वो चंद सेकेंड में क्रिएट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। चूँकि मैं प्रेजेंट टाइम में जिस सिस्टम पे बैठा हूँ तो ये थोड़ा सा स्लो है, बट मैं आप लोगों को प्रॉपर तरीके से एक एक बात बताऊंगा। तो आप लोगों का यहाँ पर जो ईमेल अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। देन आपको एक नई टैब ओपन करनी है और यहाँ पे टाइप करना है ब्लॉगर डॉट कॉम। इतना टाइप करने के बाद आपके सामने ब्लॉगर डॉट कॉम, जो कि गूगल के ही एक सर्विस है, जहाँ पे आप free में सब डोमेन और free में होस्टिंग ले सकते हो और अर्निंग कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे जो आप अर्निंग करते हो उसका कुछ परसेंट गूगल ऑटोमेटिकली काट लेता है। देन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको क्रिएट योर blog यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से एक ऑप्शन दिखाई देगा। अब बात ये आती है कि आप blog पे क्या करोगे, तो जो भी आपके पास ज्ञान है, चाहे वो आप लोगों का रेसिपी का हो या कंप्यूटर ज्ञान हो, एसएससी के बारे में आपको जानकारी है, GK, GS, current affair, math, जो जिस फील्ड में आपको ज्ञान है उसी के आर्टिकल आपको यहाँ पर टाइप करने हैं। प्रॉपर तरीके से एसईओ का यूज़ करते हुए उस कंटेंट को पब्लिश करना है, प्रॉपर तरीके से इमेज लगानी है। ये सारे काम मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आने वाली सीरीज़ में, क्योंकि ये पहली क्लास है तो जो यहाँ पर कवर हो सकता है वो मैं कवर करने का प्रयास करूंगा। तो हमने यहाँ पर अकाउंट को चॉइस कर लिया है और पासवर्ड को फिल कर दिया है। देन हमारा अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। देन सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर एक डोमेन नेम सेलेक्ट करना होगा, जो कि आपकी जो blog रहेगा उसका यूआरएल रहेगा, जिसकी सहायता से यूजर्स विजिटर्स हैं आपकी website को ओपन करेंगे। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा टाइटल। मान लीजिए हमें बनाना है कंप्यूटर एमसीक्यू।
के बारे में। तो हमने अपने blog का टाइटल रखा कंप्यूटर टिप्स, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए कंप्यूटर टिप्स। देन हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। देन आपको यहाँ पर देना है एड्रेस। जैसे कि आप देख पा रहे थे जो मेरी website थी इसका नाम था एग्ज़ाम जिला। तो एग्ज़ाम जिला क्या है, इस website का यूआरएल है जिसे आप डोमेन नेम बोल सकते हो। इसी प्रकार से यहाँ पर सब डी एस एस था, इसी प्रकार से यहाँ पर ओके लेसन था। तो इसी प्रकार से आपको यहाँ पर कोई अच्छा सा नाम चॉइस करना है। देन आपको ये चेक करना पड़ेगा कि वो नाम अवेलेबल है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूँ my computer tips, my computer tips, तो ये अवेलेबल नहीं है। मैंने कर दिया माई कंप्यूटर टिप्स 24, तो ये अवेलेबल है। तो यहाँ पर लिख क्या आ रहा है, this blog address is available. Then आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। देन आप लोगों को यहाँ पर डिस्प्ले नेम डाल देना है जो कि ब्लॉगर आप जो विजिटर होंगे वो पढ़ेंगे। तो हमने यहाँ पर फिर से कर दिया है कंप्यूटर टिप्स। देन आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। फिनिश पर क्लिक करते ही लीजिए आपकी जो blog है वो क्रिएट हो चुकी। देन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर जो आपके blog के डिस्प्ले नेम है वो दिखाई देगा कंप्यूटर टिप्स। तो जो आपका blog है वो प्रॉपर तरीके से इंटरनेट पर अवेलेबल हो चुका है। आइए चेक करते हैं कि आप इसे कैसे ओपन करेंगे। तो आपको आना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद जो आपने अभी website create की है उसका जो एड्रेस है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो कोई भी यूज़र ये एड्रेस टाइप करके आपकी website को एक्सेस कर सकता है। तो हमने यहाँ पर टाइप किया my computer tips twenty four dot blog spot dot com. तो आप देखिए यहाँ पर कुछ इस टाइप से आपका blog ओपन हो चुका है। ठीक है, अब बात ये आती है कि इसमें आपको सबसे पहले एक अच्छी सी थीम इंस्टॉल करनी होगी। कैसे करने हैं आइए देख लेते हैं। तो आपको मिलेगा ऑप्शन यहाँ पर थीम का, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिफरेंट टाइप की थीम्स दिखाई देंगी। जो भी आपको पसंद आए आप उस पर क्लिक कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे को ये थीम पसंद आ रही है तो हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा ऑप्शन अप्लाई का, या फिर आप प्रीव्यू पे क्लिक करके इसका प्रीव्यू देख सकते हो। बट मैंने पूरा मोड बना लिया है कि मुझे इसको ही अप्लाई करना है, तो हमने अप्लाई पे क्लिक कर दिया है। आई होप कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा।
और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो यहाँ पर लिख के आ चुका है कि जो न्यू थीम है वो सक्सेसफुली अप्लाई हो चुकी है। तो आते हैं blog पे और इसको हम करते हैं रिफ्रेश। तो आप देखिए जो थीम हमने यहाँ पर सेलेक्ट की थी वो यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है। क्योंकि जो ये इमेजेस हैं ये यहाँ पर नहीं आ रही हैं। क्यों? क्योंकि जो आपका blog है उस पर अभी आपने कोई भी पोस्ट पब्लिश नहीं की है। देखिए यहाँ पर लिख क्या रहा ना, ऑल यानी कि ज़ीरो, और यहाँ पर लिख क्या आ रहा है, देयर नथिंग here. तो ये आप लोगों का blog बन चुका है। अब बारी है कि आपको यहाँ पर कुछ बेसिक सेटिंग करनी होगी, उसको हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। बट उसके पहले आपको यहाँ पर पोस्ट कैसे लिखनी है आइए जान लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे थे ये मेरा blog है और यहाँ पर डिफरेंट टाइप की आपको पोस्ट दिखाई दे रही हैं और यहाँ पर ऐड दिखाई दे रहे हैं। अगर कोई ऐड पे क्लिक करेगा तो मुझे उसका पैसा मिलेगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल जो ये आपको दिखाई दे रहा है ना, जो ये इमेज है उसके बगल में कंटेंट है, तो इनको हम बोलते हैं पोस्ट। तो हमने यहाँ पर क्लिक किया तो आप देखिए यहाँ पर एक आया ऐड और इसके बाद में वो पोस्ट ओपन हो चुकी है। ये देखिए, तो इसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पर अपनी blog में भी पोस्ट लिखनी होंगी, देन वहाँ पर आप ऐड लगाओगे तो आपको उसका रेवेन्यू मिलेगा। तो आइए जानते हैं। तो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं, देन आपको न्यू पोस्ट यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना होता है टाइटल, यानी कि जो आप ज्ञान यहाँ पर शेयर करने वाले हो, लिखने वाले हो, उसका टाइटल क्या है। जैसा कि आपने देखा कि जो ये पोस्ट है इसका टाइटल है O level IoT PDF download, क्योंकि हमने इसमें आईओटी पीडीएफ की जो आईओटी पीडीएफ्स हैं उसको डाउनलोड कैसे करना है उसके बारे में बताया है। तो टाइटल हमने क्या लिखा है, O level IoT PDF download. मान लीजिए आप कंप्यूटर के बारे में जानकारी देना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लिख सकते हो टाइटल व्हाट इज कंप्यूटर. अब ये डिपेंड करता है कि आप जो आर्टिकल हैं किस लैंग्वेज में लिखोगे। तो हमने यहाँ पर ले लिया है एग्जाम्पल के लिए इंग्लिश, और यहाँ पर मैं एक बार लिख देता हूँ सिविल लैंग्वेज में, वन मिनट, कंप्यूटर क्या है। हालांकि जो ये आपके टाइटल होते हैं इसे आपको प्रॉपर तरीके से सर्च करना पड़ता है कि ऑडियंस कौन सा कीवर्ड सर्च करती है, देन वही आप लोग यहाँ पर टाइप करते हो। चूँकि ये एक एग्जाम्पल क्लास है तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। देन हमने यहाँ पर लिख दिया व्हाट इज कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है, और इसके बाद में अपने blog का नाम माई कंप्यूटर टिप्स।
24, ठीक है। देन आप लोगों को यहाँ पर जो ये टाइटल लिखा है जिसके बारे में ये पोस्ट है, इसे आपको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से डिस्क्राइब करना है। जैसे कि आप देखिए, हमने यहाँ पर सबसे पहले एक छोटी सी हेडिंग दी और इसके बाद में हमने यहाँ पर लिख दिया, यदि आप O Level कर रहे हैं और आपके पास O Level M four R five notes P D F नहीं है और आपके पास, तो हमने यहाँ पर एक छोटा सा पैराग्राफ लिख दिया है। तो इसी प्रकार से आप यहाँ पर एक पैराग्राफ लिख दीजिए। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ डमी टेक्स्ट, ताकि मैं आप लोगों को लाइव एग्जांपल दूं। अगर मैं टाइप करूंगा तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो मैं यहाँ से डमी टेक्स्ट कॉपी कर लेता हूँ। आपको ऐसा नहीं करना है, आपने जो टाइटल दिया है उसी के संदर्भ में आपको कंटेंट लिखना होगा। तो हमने यहाँ पर लॉरेम I P सम जो डमी टेक्स्ट प्रोवाइड करता है इसको हमने ओपन कर लिया है। थोड़ा सा यहाँ पर रैम का इशू है तो इसको मैं यहाँ से इतना कंटेंट कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देन हमने यहाँ पर एक छोटा सा पैराग्राफ लिख दिया। देन इसके बाद मैं लेता हूँ एक छोटी सी हेडिंग, तो मैंने इसको यहाँ से कॉपी कर लिया है एग्जाम्पल के लिए और हमने यहाँ पर अपनी पोस्ट में दूसरी हेडिंग इंसर्ट कर दी और इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर क्लिक करके जो साइज है उसको भी कम ज़्यादा कर सकता हूँ और यहाँ से फॉन्ट फैमिली चेंज कर सकता हूँ, यहाँ से बोल्ड कर सकता हूँ, यहाँ से इटैलिक और यहाँ से अंडरलाइन। इन टूल्स के बारे में हम लोग बाद में जानेंगे। अभी हम लोग पहली जो पोस्ट है उसे आप कैसे लिखोगे उसका एग्जाम्पल शेयर करता हूँ। देन इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, वन मिनट, कॉपी कर लिया हूँ इसको भी और इसको हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद अगर आप लोगों को इसमें कोई इमेज लगानी है तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और आपके कंप्यूटर में जो इमेज अवेलेबल है इसको आप यहाँ पर इंसर्ट करवा सकते हो। तो मैं जाऊँगा डाउनलोड में और हमने हाल ही में एक इमेज डाउनलोड की थी, बनाई थी, तो इसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो हमने इसको यहाँ से कर लिया है सेलेक्ट और सेलेक्ट पे हमने क्लिक कर दिया। तो ये इमेज यहाँ पर आ चुकी है और यहाँ पर क्लिक करके आप इस इमेज का जो अलाइनमेंट है उसको भी कंट्रोल कर सकते हो। तो इसको हमने कर दिया है सेंटर में, ठीक है। देन आप लोगों को यहाँ पर और भी सेटिंग्स करनी होती हैं जिनके बारे में हम लोग अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए पोस्ट लिखकर दिखा दी है। देन हमने यहाँ पर पब्लिश पे क्लिक कर दिया। पब्लिश पे क्लिक करने के बाद कंफर्म कर दीजिए और जो ये आर्टिकल है ये सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। जो आपने आर्टिकल पब्लिश किया था उसको कितने लोगों ने देखा है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। कितने लोगों ने कमेंट किया है, कौन सी कमेंट्स हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। साथ ही जो आपने पोस्ट की है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा कि ऑल टाइम आपके blog पर कितने लोग आए हैं, आज की डेट में कितने लोग आए हैं, पिछले दिन कितने आए थे, इस महीने कितने आए हैं, लास्ट महीने कितने आए हैं। और यहाँ पर क्लिक करके आप रेंज के अकॉर्डिंग जो ट्रैफिक है उसको चेक कर सकते हो। और अर्निंग इसमें जो ऐड हैं वो कैसे लगाने हैं इसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लग रहा है आप इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इंटरेस्टेड रहेंगे उतना मैं आप लोगों को कंटेंट प्रोवाइड कराऊंगा प्रॉपर तरीके से। आइए देख लेते हैं कि जो आपने यहाँ पर पोस्ट लिखी है वो हमारे इस blog में आई भी है या फिर नहीं। तो इसको हमने रिफ्रेश किया और आप यहाँ पर देखेंगे जो हमारी पोस्ट है वो प्रॉपर तरीके से आ चुकी है। किसी को पढ़ना होगा तो यहाँ पर क्लिक कर देगा और जो ये पोस्ट है ये यहाँ पर इस टाइप से ओपन हो जाएगी। तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा यहाँ पर। हालांकि मुझे लगता है कि यहाँ पर जो कलर का कॉम्बिनेशन है उसका थोड़ा सा इशू हो गया था, तो मुझे उसको सही करना पड़ेगा। बट मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिया है कैसे करना है। एक काम करता हूँ, मैं इसको सही करके दिखाता हूँ ताकि आपको ये ना लगे कि आपने गलत कर दिया। तो अगर मान लीजिए आपने कोई पोस्ट पब्लिश कर दी है, उसको एडिट करना है, तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है और जो आपकी पोस्ट है वो प्रॉपर तरीके से ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ, जाता हूँ नोटपैड पे और यहाँ पर कर देता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद जो फॉर्मेटिंग है वो रिमूव हो चुकी है और यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। इसी प्रकार से मुझे इसको भी यहाँ से कट करना पड़ेगा और यहाँ पर आएंगे, कंट्रोल we करेंगे, कंट्रोल ए, कंट्रोल सी और यहाँ पे क्लिक कर देंगे कंट्रोल we, control, ठीक है। और इसको मैं कर देता हूँ, इसको हमने यहाँ से बोल्ड हटा दिया, इटैलिक हटा दिया, अंडरलाइन हटा दिया हूँ और इसको मैं कर देता हूँ पैराग्राफ यानी कि नॉर्मल साइज मीडियम। इसको मैंने पब्लिश किया, अपडेट कर दिया हूँ मैं और आप देखेंगे जो दिक्कत पहले आ रही थी अब यहाँ पर दूर हो चुकी होगी, क्योंकि यहाँ पर फॉर्मेटिंग का इशू था। तो आप देखिए यहाँ पर जो दिक्कत आ रही थी वो दूर हो चुकी है। इसी प्रकार से हमें इस कंटेंट को भी यहाँ से रिमूव करना होगा, इसकी फॉर्मेटिंग को, क्योंकि अभी फॉर्मेटिंग रिमूव नहीं हो पाई है। तो इस प्रकार से आप इस प्रकार से blog create कर सकते हो। अगर आप लोग अपने मोबाइल में my computer tips twenty four dot blogspot dot com open करोगे तो आप लोगों को ये पोस्ट देखने को मिल जाएगी, क्योंकि अब ये जो हमारी website है जो हमने क्रिएट किया है ये पूरे संसार में अवेलेबल है। कोई भी इस यूआरएल को टाइप करके हमारे इस blog को टाइप देख सकता है। तो I hope कि आप लोगों को ये ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अगर आप लोगों को इसके आगे की वीडियोस चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, तो हम आपको उसकी वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। अगर आप लोगों के पास कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।